नमस्कार स्वागता सभीका मैं हूं राजिंदर सिंग इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि एक पैप्रोल पंपर इंदन भरवाने वाले उप्भोगताओं के लिए क्या-क्या उनके अधिकार होते हैं और क्या उप्भोगताओं को कर्तव्य अपने निवाने चाहिए यह वात नोटिविएशन में जो ओल दिखाई दे रहा है उसको भी आप ओन कर ले ताकि इस चैनल पर जैसे ही कोई नया वीडियो कानुनी जानकारियों से संबंधित अपलोड हो उसका नोटिविएशन आप लोगों तक पहुच जाए अब और इसके साथ ही वीडियो को लाइक कर द भूल जाएंगे इसलिए पहले ही लाइक कर दें और शेयर भी जरूर कर दें तो सबसे पहले जब भी कोई भोगता किसी पैट्रोल पंपर वान में इंदन बरवाने जाता है तो उसके लिए पहला अजिकार यह होता है कि वह जो इंदन वह अपने वान में बरवा रहा है उस पर पैट्रोल की कुछ बुदे डालकर जाच करवा ही जा सकते है कि जो पैट्रोल की क्वालिटी है वो किस प्रकार की है अगला अजिकार वह भोगताओं को यह होता है कि वह है जो पैट्रोल यह कोई दूसरा इंदन अपने वान में डलवा रहा है उसking वह क्वान्टिटी या उसकी जो चमता है उसकी वे जाज करवा सकता है हर पैट्रोल कोंपर श्विद्ध होती है कि 5 लिटर का एक पैट्रोल या डिजल नापने का यंतर मोजूद होता है और उसकी जाज की जा सकती है कि जो पैट्रोल या डिजल वहान में डाला जा रहा है वे उस यंतर के अमसा उसकी quantity पूरी है कि नहीं है अगला अधिकार इसमें यह है कि हर गोगता जो पैट्रोल खहिद रहा है उसे यह जानने का अधिकार है कि पैट्रोल की किमत क्या है हर पैट्रोल पंपर हर दिन की अंसार पैट्रोल या डिजल या जो दूसरा इनन है उसकी किमत दर्शाई जाती ह अगला अधिकार इसमें यह है कि जो भी इन दन आपने अपने वान के लिए खईदा है या वान में भरवाय है उसकी रशीद प्राप्त करने का भी अधिकार आप सब बहुताओं के पास होता है अगला अधिकार इसमें यह होता है कि हर वान में जो उनके टायर्स होते हैं उनके प्रेसर या उनकी हमा को निशुल भरवाने का अधिकार हर पैट्रोल पंपर हर बोगताओं को होता है अगले अधिकार में हर पैट्रोल पंपर पीने के पाने की वाने की वाने वाला योग सोचाले की स्विद्धा उपलग होनी चाहिए ये विव भरवताओं के लिए एक अधिकार पैट्रोल पंपर बनाया गया है अगले अधिकार में यदि किसी दुरगटना में कोई वान का ड्राइवर या कोई और व्यक्ति दुरगटना गरस्त हो गया है तो पैट्रोल पंपर ऐसे दुरगटना गरस्त व्यक्ति की अवस्क है तो अपातकाल फोन स्विदार करने का विवापय वश्था होनी चाहिए तो यह तो हमने जाना कि उपभोगताओं के लिए क्या-क्या अधिकार एक पैट्रोल पंपर होने चाहिए और इसके साथ ही यदि ये अधिकार किसी उपभोगता को नहीं मिलते हैं या ये स्विदाएं किसी पैट्रोल पंपर उपलब्द नहीं करवाई जा रही है तो आप लोग ऐसे पैट्रोल पंप मालिक के खिलाब या डिलर के खिलाब शिकायत कर सकते हैं ये भी उपभोगताओं का एक रहीत है ऐसी शिकायत किये जाने के लिए हर पैट्रोल पंपर एक शिकायत उस्तिका मोजूद होती है उसमें आप अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं साथ ही हर प अधिकार होता है कि शिकायत अधिकारी का नाम क्या है उसका पता क्या है या उसका फोल नंबर क्या है तो आप वहां से शिकायत अधिकारी के पास भी शिकायत कर सकते हैं तो यह तो हमने जाना की बोगताओं के राइट्स या अधिकार क्या होते हैं अब जहां भी राइट्स क के साथ साथ अपने कर्टवें का भी पंधालं धरें तो अब लेते हैं क्या कर्टवे होते हैं उन भोगताओं के जो पैले पर अपने ब्रूं यह जाते हैं तो सब 2 नहीं बहुत अपने वान में इंदन भरवाने के लिए जाएं तो वान में इंदन भरवात्ते वग अपने वान के इंजन को स्विच ओप कर दें दूसरा इसमें पैट्रोल पंप रिस्टर में कभी भी माच्चिस बीडी सिग्रेट ना जड़ाएं मोबाईल पर बात ना करें और इंदन भरवात्ते वग अपने वान से बार निकल कर खड़े हो जाएं और साथी प्लास्टिक की बोतल में या कांच की बोतल में पैट्रोल या डिजल ना भरवाई क्योंकि इससे भी कई बार दुरगटना होने की संभावना भड़ जाती है तो ये अमने जान्या की क्या कर्तवियों होते हैं जो हमें जिनकी हमें पालन करना चाहिए तो उम्मीद है इस वीडियो में अधिकार और कर्तवियों के बारे में हमने जो चर्चा करी वो जरूर आप लोगों के लिए जानकारियों अच्छी और आपके काम की जरूर सीथ हो अपने अधिकार जाने साथ ही साथ अपने कर्तवियों का भी निर्वेंग जरूर करें सुरक्षित रहें स्वस्त रहें इसी कामना के साथ इस वीडियो को इनी बात्तों के साथ समाप्त करता हूं तन्यवाद